Centre of mass accelerate कर, कब एक्सेलरेट करेगा? जब पार्टिकल एक्सेलरेट करेगा। अब यहाँ पे एक्सटर्नल फोर्स लग रहा होगा तभी तो centre of mass एक्सेलरेट करेगा। अभी तक हम लोग पढ़े कि centre of mass at rest में है तो रेस्ट में रहेगा, कांस्टेंट वेलोसिटी से कांस्टेंट वेलोसिटी चलेगा अगर उस एक्सिस में फोर्स जीरो है तो। लेकिन अगर फोर्स लगता है तो क्या होगा? तो सिंपल सी बात, अगर फोर्स लगता है तो F equal to ma, centre of mass accelerate करेगा। अब देखो ये अगर फोर्स लगता है, जैसे सबसे अच्छा एग्जांपल है प्रोजेक्टाइल मोशन। मोशन में एक अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट कर देता हूँ, this is the projectile motion. अगर मैं यहाँ से किसी एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट कर देता हूँ तो जिस तरह से पार्टिकल मूव कर रहा है उसी तरह से उसका centre of mass भी मूव कर रहा है पैराबोलिक पाथ में, और पैराबोलिक पाथ में मूव करने वाला पार्टिकल एक्सेलरेट से, ठीक है। तो लेकिन इसकी खास बात क्या होती है कि अगर बीच में कुछ ऐसा होता है जो इंटरनल फोर्सेज की वजह से हुआ, हाँ ये इंटरेस्टिंग बात है कि अगर ये प्रोजेक्टाइल है, एक बॉम्ब है, अगर ऐसे जा रहा है और बॉम्ब बीच में फूट गया तो centre of mass change नहीं होगा। क्यों नहीं चेंज हुआ? क्योंकि इंटरनल फोर्सेस से इफेक्ट नहीं होगा। मान लो ये the X throw in air with horizontal will perform complicate motion, the parabolic motion, the effect gravity, ठीक है। चलो यहाँ पर एक ये वाली एक्स वाला एक एग्जांपल देखो, अगर इस एक्स को मैं फेंकता हूँ देखो इस टाइप से, तो इसका जो centre of mass है देखो पैराबोलिक पाथ में मूव कर रहा है। लेकिन अगर मान लो कि इस एक्स के साथ कुछ हो गया, मैं बम रख दिया था और यहाँ पे जाके ये पीसेज में ब्रेक हो गया, समझना, यहाँ पे जाके जो एक्स है वो दो चार पीस में ब्रेक हो गया, ठीक है, एक पीस इधर गया, एक पीस इधर गया, तो पता है centre of mass अभी भी ऐसे ही जाएगा, ये समझने वाली बात है, ठीक है। Because जो centre of mass है वो इसके इंटरनल एक्सप्लोजन से, इसके टूटने से यहाँ के टूट गया, तो centre of mass original path follow करेगा, इंटरनल फोर्स से इफेक्ट नहीं होगा यार। बट जो centre of mass है, ग्रेविटी लग रही है mg, जो कि एक एक्सटर्नल फोर्स है, तो यहाँ पर मैं ये नहीं बोल सकता कि centre of mass constant velocity से चल रहा है, रेस्ट है, centre of mass accelerated है, कम है, रेस्ट में है, तो उसका centre of mass रेस्ट में ही रहेगा। देखो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी, अगर बम फूट गया तो उसका centre of mass अभी भी कांस्टेंट वेलोसिटी से जाएगा। अब अगर मैं बम को प्रोजेक्टाइल मोशन फेंक दिया, ऐसे प्रोजेक्ट कर दिया और बम फूट गया, लेकिन centre of mass उसका वैसे ही जाएगा, because internal forces से चेंज नहीं होगा। समझ रहे ना, इसमें तीनों कॉन्सेप्ट है, ये centre of mass at rest है, centre of mass constant velocity से चल रहा है, और centre of mass actual path follow करेगा और वो अपने इंटरनल फोर्सेस से इफेक्ट नहीं हो। ऐसे है, अगर रॉड गिरता है फ्री फॉल, इस तरह से रॉड गिरता है, समझ रहे ना, ये रॉड ये रॉड इस डायरेक्शन में अगर मूव करता है तो इसका centre of mass circular path में मूव करेगा, है ना इंटरेस्टिंग। इस पॉइंट पे जो रॉड है वो हिंज्ड है, यहाँ ये पॉइंट कहीं नहीं जाएगा। तो अगर रॉड मूव करता है तो उसका centre of mass देखो कैसे मूव करेगा, ठीक है। देखो रॉड ऐसे मूव कर गया तो उसका centre of mass circular path में मूव कर गया। करने के लिए जो सबसे बड़ी चीज है वो है सेंट्रीपिटल फोर्स। तो इस पे सेंट्रीपिटल फोर्स मैं बोल सकता हूं कि इसका सेंट्रीपिटल फोर्स इसके सेंटर पे लग रहा होगा, जिसकी रेडियस are है। centre of mass ऐसे मूव करेगा, रॉड ऐसे आएगा, mg तो नीचे लगेगा, तो ये रेडियस are है सर्कुलर मोशन का। तो इसका जो सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा, मास ऑफ the rod, समझना, mass of the rod m r omega square था, रेडियस, ठीक है, ये रेडियस जो कि L/2 होगा, ठीक है, रॉड के केस में रेडियस L/2 और ओमेगा स्क्वायर। तो ये जो ये है, ये अगर लगा दोगे तो टोटल जो है एक पार्टिकल की तरह बिहेव कर सकते हो कि ये रॉड एक पार्टिकल की तरह इस तरह के सर्कुलर मोशन में मूव करा, centripetal force m r omega square.